आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ वेक्तर b का magnitude हों गिवेन है 13 की एकोल और a कोई बी की वल्योग गिवेन आपको 25 देखो a कोई बी ओता है अपना वेक्तर a का magnitude इनटो वेक्तर b का magnitude इन्टो में sin theta इसकोषू 25 है इसकी value अपना है इपना हमको 5 है ये 13 है 5 into 13 into sin theta if you question 25 तो sin theta की यहांसे value आदेगी 25 upon 5 into 13 which is 5 by 13 ठीक है तो sin theta की value होगी तो मैं cos theta की value गाल सकता हूं क्योंकि cos theta मेरा होता है square root of 1 minus sin square theta के बराबर ठीक है यह होता है अपना cos theta की value cos theta की कुशिव square root of 1 minus sin square theta तो square root of 1 minus 5 by 13 का whole square तो आदेगाल सकता है 169 minus 25 upon 169 तो value आदेगी यहांसे 12 by 13 ठीक है cos theta की value आगे 12 by 13 अब आपको क्या निकालना है a dot b निकालना है ठीक है देखो a vector a dot vector b जो होता है न वहता है magnitude vector a into magnitude vector b into cos theta तो सारी values पूट कर देते हैं magnitude vector यह अपना 5 है b है 13 cos theta की value आगे 12 by 13 तो 13 से 13 कैंसे 5 into 12 is 60 तो यहनी a root b की value आगे वो अपनी 60 के बाबर आगे यह जाएगा इस question का अपना answer ओके thank you friends classics to 12 से लेके need IIT GE means और advance के लेवल तक 10 million से जादा students का भर होसा आज ही डाउनलोड करे doubtnet app यह whatsapp कीजे अपने doubts 8444 चार्स उपर